हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड आज हम बेवी के लिए बूट बनाना सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से यह देखिए फ्रेंड यह सिक्स मंत से लेके दो साल के बच्चे को अराम से आ जाएगा इस तरह से मैंने इसको उल्टे-उल्टे की सेप दे रखिया और दोरी भी बनाके लगा दिया है तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं इसको किस तरह से बनाएंगे हम तो सबसे पहले फ्रेंड हम डबल कर लेंगे इस तरह से धागा इतना और यहां पर पचास पंदे डाल देंगे देखिए किस तरह से दो, तीन, डिजाइनर डालेंगे चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा इस तरह से पचास पंदे डाल देंगे अब फ्रेंड देखिए मैंने चालिस पंदे डालने है सोरी फ्रेंड मैंने पीछे आपको पचास पंदे बोले तो पचास ने हम डालेंगे चालिस पंदे डाल देंगे इस तरह से अब इन ही फंदों को हम उल्टा-उल्टा बनाते जाएंगे दोनों साइड से यह देखिए इस तरह से सब ही बंदों को व्ल्टां बना देंगे उल्टी स्लाई पे भी और सीधी फे फे वे यह हमारी उल्टी श्लाई है और दूसरी हमारी सीधी साइड होइगी तो फिर ओ भी मैं बताती हुँ ये अब सीधी साइड पर देखें यहां भी हम धागा आगे करके इस तरह से पूरी स्लाइड उल्टी लगा लेंगे और उल्टी स्लाइड पर दूसरा कलर लगाएंगे तो यह स्लाइड में पूरी उल्टी बना लेते हूं पहले अब देखिए फ्रेंड दूसरा कलर लगा लिया है मैंने यहां से अब हम दो स्लाइयां हम इस वाले कलर की लगाएंगे और चार स्लाइयां दूसरे कलर की वो उल्टी उल्टी ही बनाएंगे सभी स्लाइयां इस तरह से और सीधी स्लाई पे भी हम उल्टा ही बनाएंगे इसको तो देखिए कितनी स्लाई यह लगाएंगे हम यह देखिए यह वाली हमारी कंप्लेट हो गई यह वाला कलर लगाया था हमने अब यह देखिए दो फिर एक दो फिर एक पांच बार हम एक दो तीन चार पांच बार हमें बनाना बताऊंगी और आगे वाला डिजाइन बनाऊंगी तो यहां तक आप यलो कलर तक बना लेजिए इसको फिर आगे दिखाते हूं पांच बार बनाने के बाद फिर दिखाते हूं अब देखिए फ्रेंड एक दो तीन चार पांच बना लिए मैंने और उल्टी स्लाई दोरी डालने के लिए हूल बनाएंगे तो देखिए किस तरह से बनाएंगे यह दो फंदे हमने बना लिए यहां पे जाली बनाएंगे अब दो का एक करेंगे एक दो तीन चार पंदे बनाए फिर जाली बनाई और दो का एक कर दिए एक फंदा एक आउंट करेंगे दो तीन चार फिर जाली बनाई दो का एक बनाया यहां जाली डालके फंदा बढ़ा तो आगे हमने कम कर दिया दो तीन चार जाली बनाई दो का एक बनाया दो तीन चार जाली बनाई दो का एक बनाया दो, तीन, चार, फिर से जाली बनाई, दो का एक बनाएंगे, दो, तीन, चार, जाली बनाई, दो का एक बनाया, तीन, चार, जाली बनाई, दो का एक बनाया, और लास्ट बाला फंदा फिर से उल्टा बनाया, अब एक धारी इसके बाद फ्रेंड हम और बनाएंगे दोनों साइड से उल्टा-उल्टा तो धारी में बना लेती हूं फिर दिखाती हूं आगे इस तरह से दोनों साइड से हमने उल्टा-उल्टा ही बनाना है इसको अब देखिए फ्रेंड तीसरी धारी हमने यहां तक बनानी है और यह 14 फंदे हम यहां छोड़ देंगे 14 हम इस साइड छोड़ेंगे और बीच के इन 12 फंदों को हम इस तरह से 12 धारी यहां बनाएंगे बीच के फंदों को देखिए किस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और बारा अब हम आगे नहीं बनाएंगे, 14 फंदे हम इस साइड छोड़ेंगे, 14 इस साइड और यहीं से पीछे मुड़के सिर्फ इनी फंदों को हम 12 धारी यह बनादेंगे, देखिए इस तरह से दोनों साइड से उल्ट, उल्ट बनादेंगे, सिर्फ 12 फंदों को आगे तक यह देखिए फिर यहीं से पीछे मुड़ जाएंगे और फिर उल्टी स्लाइप पूरी बारा फंदों की इस तरह से बना देंगे तो यह बारा धरियां मैं बना लेते हूं टोटल 24 लाइएं लगाएंगे मुल्टी उल्टी इन बारा ही फंदों की इस तरह से यह देखिए यह हमारी एक दो धारी हो गई यह हमारी तीसरी धारी बनने जारी है इस तरह से यह दो हमने कौंडने करने हैं इस वली की है इसके बाद हमने बारा धरियां बनाने हैं देखिए इस तरह से है तो यह मैं बारा धर यह बना लेते हूं उल्टी-उल्टी फिर आगे दिखाती हूं बहुत ही इजी डिजाइन है फ्रेंड बहुत ही सुन्दर और बहुत ही जल्दी बन जाती है वधाली जुराव तो एक बार जोट राइ किजिएगा इसको और बीगनर के लिए ही बहुत ही इजी है कुछ भी नहीं करना है सिर्फ हमने उल्टा-उल्टा ही बनाते जाना है तो यह मैं बना लेती हूं बाराधरियां फिर दिखाती हूं आगे अब देखिए फ्रेंट बाराधरियां बना ली मैंने इस तरह से अब हम दस फंदे उठाएंगे यहां से देखिए किस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, औरे, दस और इन आगे वाले फंदों को भी हम उल्टा बना देंगे लास तक हम सभी फंदों को बनाएंगे जो हमने उठा रखिया है इनको भी और जो आगे वाले हमारे चोदा फंदे हैं उनको भी इस तरह से इस तरह से आगे वाले फंदे भी सभी को बना देंगे उल्टी स्लाई फिर उल्टी बनाते हुए आगे तक आ जाएंगे हम और वहाँ भी मैं फंदे उठाना बताते हूं किस तरह से हम उठाएंगे दूसरी साइड भी फंदे तो इस तरह से हमारी देन कुलिश इसी वन घंगित अब उल्टी साइड से भी हो उल्टा ही बनाएंगे श को यहां से भी उल्टा अ प्थि तरह से और यहां से होते हुए यहां तक आजएंगे हम फिर यहां पर बताते हुं मैं किस स्तार उठाएंगे पन दे कि अब देखे यहां पे भी हम वैसे उठाएंगे बाऌरी साइड से पहले अमने अंदर वाली साइड से उठाए थे अब 10 अन हर रे 10 अभी इन फंदों को भी हम उल्टा बना देंगे इसके साथ ही हमारे पास ही 60 फंदे हो जाएंगे टोटल तो इन 60 फंदों की हम यहाँ पे यह देखे एक दो धारियां बना लेंगे फिर दो इस वले कलर की बनाएंगे फिर एक दो तीन चार पंच छे छे फिर हम आगे वले कलर की बनाएंगे तो इस तरह से एक दो तीन चार पंच छे साथ आड़ नौ दस धारियां हमारी टोटल हो जाएंगे यह तो यह मैं दस धारियां बना लेती हूं इसी तरह से उल्टा-उल्टा दो धारियां इसकी बनाने के बाद फिर मैं दूसरा कलर लगाऊंगी और चार सलाहियां उस वले कलर की लगाऊंगी और फिर उसके बाद हम दूसरा कलर लगाएंगे तो इस तरह से टोटल हमारी यहां पर दस धारियां हो जाएंगी तो यह मैं दस धारियां बना लेती हूँ फिर आगे मैं इसको सिलना बताती हूँ आपको किस तरह से सिलेंगे हम इसको बस अब सबी फंदों को 60 फंदे हैं कॉंट कर लिजिए गा और इन 60 फंदों को देखे इसी सलाई के साथ हमारी यहां पर दो धारियां हो जाएंगी इसके बाद फिर हमें एवले कलर लगाएंगे और चार सलाईयां इस वले कलर की लगाएंगे तो इस तरह से उल्टा-उल्टा बना देंगे एक साइड हमारी एक की धारी आएगी इस साइड एक धारी आएगी और इस साइड दो धारी आएगी तो यह मैं बना लेती हूँ फिर दिखाती हूँ अब देखें फ्रेंट एक दो तीन चार पांच छे धरियां एक दो इसकी और एक दो इसकी दस हमारी टोटल हो गई और साथ फंदे हमारे अब हम मुल्टी साइट से इन फंदों को बंद कर देंगे एक फंदा बनाएंगे पीछे वला इसके उपर से उतार देंगे इस तरह से मैं सारे फंदे बंद कर लूँगी और फिर बाद में आपको सिलना बताते हूं किस तरह से सीलेंगे हम इसको फिर तो पहले सारे फंदे बंद कर लेते हैं इसी तरह से देखिए अब देखिए फ्रेंड शीलेंगे हम इसको तो सीधी अंदर की साइड करेंगे उल्टी बार की साइड यहां से शिलना स्टार्ट करेंगे नीचे तक इस तरह से एक एक पंदा लेते हुए यहां से लेके इतना पीछे तक सिल देंगे हम इतना छोड़ देंगे और इस तरह से धारियां से धारियां मे लाते हुए सिल देंगे अब देखे फ्रेंड यहां से आगे हम इसको इस तरह से सिलेंगे एक साइड से सिंगल सिंगल यहां पर गुलाई लगाएंगे थोड़ी ताकि बूटकी से पच्छे से आजाएं और यहां से फिर धागा काट देंगे इस तरह से और फिर देखे फ्रेंड सीधा करेंगे हम इसको देखे फ्रेंड इस तरह से बनके आया है सिधा करके बहुत ही सुन्दर बूट बनता है बेवी के लिए तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को थेंक यू आपको वीडियो